केदारनाथ मंदिर के रहश्य जो आप शायद ही जानते होगे हिमालियन जुओलोजिकल वेग्यानिकों के अनुसार तेरवी और शतरवी शतापदी तक यानि की चार सो साल तक एक छोटा हीम यूगाया था जिसमें हिमालिय का बड़ा क्षित्र बर्फ की अंदर दबा रहा वेग्यानिकों के अनुसार मंदिर की दिवार और पत्थर पर आज भी इसके निशान पाये जाते हैं यह निशान क्लेसियर की बज़े से बने हुए फिर भी मंदिर को कोई भी नुक्षा नहीं हुआ है यह मंदिर का निर्माण कटवा पत्थरों के भुरे रंग के विशाल और मजबुत शिलाखंडों को जोड़ कर बनाया गया है यह मंदिर की दिवारे 12 फूट मोटे है यह आश्यर्य है कि इतने भारी पत्थर को इतनी उच्चाय पर लाकर मंदिर का निर्माण कैसे किया होगा खास कर यह विशाल का इच्छत कैसे खंपों पर रखी गई होगी यह पत्थरों एक दूसरों को जोड़ने के लिए इंटरलोकिंग तकनिक का इस्तिमाल किया गया है यह तकनिक हज़ारों साल पहले कैसे आई होगी यह एक चर्चा का विशाय है 2013 में बादल फटने से आईवी आपदा में केदारनात मंदिर को छोड़ कर सब कुछ तबाह हो गया लेकिन मंदिर आज भी सुरक्षी थे हैं यह कोई चमतकार से कम नहीं है यह कुछ तस्वीरे हैं जो 1882 में पहली बार ले गई थी तो आपको यह देखकर कैसा लगा कॉमेट सेक्षन में जरूर बतायेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जाए हिंड